नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Love Guru Mk पर। दोस्तों आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है kapde se vashikaran. आज हम आपको बताएंगे कि स्त्री के कपड़े से आप किसी भी स्त्री का वशीकरण कैसे कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप चाहते हो किसी स्त्री को और उसे लाना चाहते हो अपनी लाइफ में, लेकिन आप उसे पटा नहीं पा रहे हैं या प्रपोज़ नहीं कर पा रहे हैं, अगर प्रपोज़ कर भी दिया है वो मान नहीं रही है, इनकार कर रही है, लेकिन आप उसे तहे दिल से चाहते हैं और किसी भी तरीके से उसे अपना बनाना चाहते हैं, तो दोस्तों आप कामयाब हो सकते हैं अपने इस मकसद में। आप उसे अपना बना सकते हैं, क्योंकि आज हम आपके लिए लेकर आए हैं वशीकरण का एक ऐसा तरीका जिससे आप उसे मात्र चौबीस घंटे में अपने वश में कर सकते हैं। अगर वो आपके वश में हो गई फिर आप जो उसके साथ कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं वशीकरण का वो तरीका, कपड़े से स्त्री का वशीकरण कैसे किया जा सकता है। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और ध्यान से सुनिएगा इस टोटके के बारे में, और जिस तरीके से हम आपको बताएंगे आपने उसी तरीके से इसको फॉलो करते हुए वशीकरण करना है उस मनचाही स्त्री का। दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आप सामग्री से अवगत अवगत हो जाए। सबसे पहले जिसको आपने अपने वश में करना है उसको कोई भी पहना हुआ कपड़ा यानी परिधान आपने लेना है वशीकरण के लिए, और उसके साथ ही आपने दो पीले रंग के बिना किसी दाग के नींबू लेने हैं और थोड़ा सा लेना है आपने शहद यानी हनी। उसके बाद हमारी वशीकरण करने की विधि, दोस्तों इस विधि को आपने करना है मात्र शनिवार या फिर अमावस्या के दिन ही। मात्र शनिवार या फिर अमावस्या के दिन ही आपने इस विधि को करना है। सबसे पहले आपने क्या करना है, अगर आप शनिवार के दिन करते हो या फिर अमावस्या के दिन करते हो, आपको स्नान करके शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर कच्चा दूध चढ़ाकर आना है। उसके बाद फिर किसी सुनसान जगह पर जाकर आपने एक नींबू पर उस इंसान का नाम लिखना है सिंदूर से, जिसको आपने अपने वश में करना है, यानी आपने उस स्त्री का नाम लिखना है। उसके बाद आपने क्या करना है, नाम लिखने के बाद दूसरे नींबू पर आपने अपना नाम लिखना है। अपना नाम लिख दिया, फिर दोनों नींबू को उस कपड़े में आपने लपेट देना है। उसके बाद जो कपड़ा हमने आपको बताया था उस स्त्री का कपड़ा, उसमें आपने दोनों नींबू को लपेट देना है। उसके बाद आपने एक मंत्र का जाप करना है, जो हम आपको वीडियो के लास्ट में बताएंगे। उस मंत्र का कुल एक सौ एक बार आपने जाप करना है। उसके बाद जिस नींबू पर आपने उसका नाम लिखा है उस नींबू को काट कर रस निकाल कर निकाल के रस में शहद मिला के आपने क्या करना है, उसको पी लेना है। फिर उसी इंसान के सामने जाकर आपने उसी मंत्र का जाप करना है। दोस्तों ये मंत्र है ओम ह्रीं क्लीं वशम कुरुम फट स्वाहा। आपने सात बार उस इंसान के सामने जाकर इस मंत्र का जाप करना है और 101 बार इससे पहले आपने इस मंत्र का जाप करना है। दोस्तों जैसे ही आप इस टोटके को करेंगे वैसे ही उस स्त्री के शरीर में कुछ हलचल होगी, उससे आपको पता चल जाएगा कि वो स्त्री आपके वश में होने जा रही है। आपको बहुत ही जल्दी इसका रिज़ल्ट मिल जाएगा। वो स्त्री आपकी तरफ इतनी ज़्यादा आकर्षित हो जाएगी कि वो अपने आप को आपके पास आने से रोक नहीं पाएगी। तो दोस्तों आप इस टोटके को ज़रूर अपनाइएगा, पर इससे पहले आप हमारी वीडियो में दिए गए नंबर पर एक बार ज़रूर कॉल कर लीजिएगा और फिर भी कंफर्म कर लीजिएगा इस टोटके के बारे में पूरी तरह से इसको करने से पहले। और दोस्तों फ्री कंसल्टेशन है, आप जब कभी भी इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। और दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Youtube channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। दोस्तों इसके अलावा अगर आपकी कोई भी किसी भी तरह की समस्या है तो आप हमें कमेंट के ज़रिए बताइए, हम पूरी कोशिश करेंगे उस टॉपिक पर वीडियो बनाने की। दोस्तों हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हम फिर मिलेंगे आपको हमारी अगली वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों।